Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exam से, TGTPGTLTKVSNVS से, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आज आपके समक्ष कर रही हूँ। ये सीरीज नंबर 23 है। एंड दोस्तों, जितने भी TGTPGTKVSNVS के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनके सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज मेरे चैनल पे मिलेंगे। आप उन सभी वीडियोज को चैनल के Playlist में जाकर के वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के सीरीज की तरफ, शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन को। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि काइफोसिस और पीठ के अन्य दोषों के लिए क्या आप किसी सरलतम व्यायाम का चुनाव दे सकते हैं? सबसे पहले तो जानिए काइफोसिस होता क्या है। काइफोसिस दोस्तों, इसका हिंदी नाम कुबड़ापन होता है। जो हमारे पीठ निकल जाता है उसी को काइफोसिस कहते हैं या कुबड़ापन या कुब्जता कहते हैं। इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, round back, hunch back, thoracic kyphosis. तो इन सभी नामों से इसको जाना जाता है। और हमारे पीछे जो रीढ़ की हड्डी होती है वो निकल जाता है। तो इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है दोस्तों कि काइफोसिस और पीठ के अन्य दोषों के लिए, पीठ के अन्य दोषों के लिए क्या आप किसी सरलतम व्यायाम का सुझाव दे सकते हैं? तो इसके लिए सबसे सरलतम व्यायाम दोस्तों तैरना होता है, तैराकी। Option number D correct answer. दोस्तों नियमित व्यायाम अथवा समुचित व्यायाम द्वारा तनाव कायम रखने वाली पेशियों को मजबूती प्रदान कर उनके तनाव को विकसित किया जा सकता है। अत्यधिक गुरुत्वीय तनाव को कम करके सिर को पुनः यथास्थान पर लाया जा सकता है। काइफोसिस यानी कुबड़ापन और पीठ के अन्य विसंगतियों की रोकथाम के लिए तैरने का व्यायाम तथा चक्रासन, भुजंगासन आदि बहुत ही महत्वपूर्ण चिकित्सकीय उपाय हैं। इन व्यायामों को कायिक चिकित्सक अथवा विशेषज्ञ की सलाह से ही अपनाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पट अवस्था में अर्थात छाती के बल लेटना, दाईं बाह ऊपर की ओर और बाईं बाह बगल में रखना। इसके बाद दाईं बाह को सिर के ऊपर बाईं ओर उठाना, फिर बाएं हाथ से नीचे दबाना और फिर बाएं नितंब को ऊपर उठाना। यह व्यायाम किस विकृति के लिए लाभदायक है? तो ऑप्शन नंबर ए काइफोसिस के लिए। काइफोसिस को कुबड़ा या पीछे का कुबड़ा, काइफोसिस में रीढ़ की अस्थियां पीछे की ओर निकल जाती हैं। इस दशा में छाती सीधी नहीं होती तथा सिर एवं गर्दन आगे की ओर झुक जाती है। इस प्रकार के कुबड़ में छाती का दबा होना आम बात होता है। इस तरह की शारीरिक विकलांगता आमतौर पर लड़कियों में ज्यादा होती है। इस विकृति के उपचार हेतु इस विधि का प्रयोग किया जाता है और सोने के दौरान अपनी पीठ के नीचे हमेशा तकिया अवश्य रखना चाहिए। तो दोस्तों जितने भी शारीरिक विकृतियां हैं उसके लिए मैं अलग से वीडियो बना चुकी हूं, उस वीडियो को आप खेल चिकित्सा वाले Playlist में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक संरचनात्मक विकृति में कुबड़ कौन सी है? तो कुबड़ किसे कहते हैं दोस्तों? काइफोसिस को। Option number D correct answer. Next question है कि एक किस्म की मेरुदंडनी दंडीय विकृति है जो एक पश्चगामी अथवा परवर्ती वक्र की एक वृद्धि या विस्तार अथवा एक अग्रवर्ती वक्र का ह्रास उत्क्रमण है। उत्क्रमण यानी बढ़ना। तो यह कौन सा विकृति है दोस्तों? Kyphosis. Option number A correct answer. Next question है कि लड़कियों में मुख्य शारीरिक विकलांगता आमतौर पर होती है, तो कौन सी होती है? काइफोसिस होती है। Option number A correct answer. Next question है काइफोसिस विरूपता को ऐसे भी कहते हैं। काइफोसिस विरूपता को ऐसे भी मतलब इस प्रकार भी उसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कंधे पीछे कमर आगे दबी हुई, गोल कमर, कमर एक ओर झुकी हुई, कमर पीछे झुकी हुई। इसका सही जवाब होगा दोस्तों गोल कमर, गोल कमर, राउंड बैक। ठीक है, काइफोसिस विरूपता को गोल कमर भी कहते हैं। पीछे की ओर कुबड़ या काइफोसिस में रीढ़ की अस्थियां पीछे की ओर हो जाती हैं, निकल जाती हैं। इस दशा में छाती सीधी नहीं होती है, गर्दन आगे झुक जाती है। ठीक है, ऐसी अवस्था में श्वसन क्रिया ठीक नहीं रह पाती है। इस प्रकार के कुबड़ में छाती का दबना आम बात होता है। कुपोषण, बीमारी, स्वच्छ वायु की कमी, अपर्याप्त व्यायाम, रिकेट्स, कंधों पर अत्यधिक भार ढोने से, अनु, अनुचित फर्नीचर का प्रयोग करने से, मांसपेशियों का कमजोर हो जाने से कुबड़ के मुख्य कारण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कुबड़ को और किस रूप में भी जाना जाता है? कुबड़ को और किस रूप में भी जाना जाता है? इसका सही आंसर होगा वक्रपीठ। एंड इसको और क्या क्या नाम जाना जाता है? हंच बैक, राउंड बैक, काइफोसिस आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल कूद में स्कोलियोसिस का उच्च दर देखा गया है। स्कोलियोसिस, सबसे पहले जानिए दोस्तों स्कोलियोसिस क्या होता है। स्कोलियोसिस जो होता है यह रीढ़ की मेरुदंड की पार्श्व कुब्जता है। पार्श्व कुब्जता, लेटरल डिविएशन भी इसको कहा जाता है। पार्श्व शब्द जहां पे आए आप समझिएगा वो स्कोलियोसिस की बात कर रहा है, यानी स्पाइन का एक ओर झुक जाना, जिससे शोल्डर एक तरफ व हिप दूसरी तरफ झुक जाते हैं। स्कोलियोसिस दो प्रकार से होता है, दो प्रकार की आकृति बना लेता है, एक सी सिंगल स्कोलियोसिस, यस आकार की डबल स्कोलियोसिस। तो स्कोलियोसिस रीढ़ के टेढ़ेपन अर्थात पार्श्विक वक्रता की बीमारी है, जिससे व्यक्ति की संपूर्ण रीढ़ वक्राकार हो जाती है और यह सी या एस के, एस के आकार की हो सकती है। कुछ विशिष्ट खेलों जैसे कि तैराकी, जिम्नास्टिक आदि से संबद्ध खिलाड़ियों में इस रोग की संभावना अधिक उत्पन्न हो जाती है। इन खिलाड़ियों में रीढ़ की हड्डी के जोड़ों में ढीलापन आ जाने से ऐसी संभावना उत्पन्न होती है। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों कि खेलकूद में स्कोलियोसिस का उच्च दर देखा गया है तो जिम्नास्टिक और तैराक में। ठीक है, जिम्नास्टिक और तैराक के खिलाड़ियों में इस तरह से विकृति देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेरुदंड एक तरफ के मोड़ को कहते हैं। मेरुदंड के एक तरफ के मोड़ को क्या कहते हैं दोस्तों, अभी तुरंत बताई हूं मैं। तो option number B correct answer scoliosis.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेरुदंड की पार्श्विक वक्रता क्या कहलाती है? इसको भी मैंने अभी तुरंत बताई है, बताई हूं, तो इसका भी सही आंसर होगा स्कोलियोसिस। ठीक है, पार्श्व कुब्जता, लेटरल डिविएशन, ये सब शब्दों का जो प्रयोग होगा वो स्कोलियोसिस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लार्डोसिस पाया जाता है। लार्डोसिस में क्या होता है दोस्तों? इसमें हमारे कमर में गड्ढा बन जाता है और पेट बाहर की ओर निकल जाता है। तो लार्डोसिस जो होता है किसमें पाया जाता है? बुजुर्ग लोगों में, कि वयस्क महिला पुरुष में, कि शिशुओं बच्चों में, कि सभी उम्र में? तो option number D correct answer, सभी उम्र समूह में। लार्डोसिस जो होता है रीढ़ की हड्डी में असामान्य वक्रता की स्थिति होती है जो रीढ़ के निचले भाग में इस अधिक पाई जाती है, कमर वाले क्षेत्र में। यह स्थिति सभी उम्र वाले लोगों में पैदा होता है और इसमें कुछ भी असामान्य बात नहीं है, लेकिन अत्यधिक वक्रता बढ़ जाने पर यह पीठ दर्द का बहुत बड़ा कारण बन जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्लांटर फ्लेक्शन गतिविधि मूवमेंट केवल होती है। तो प्लांटर फ्लेक्शन किसमें होती है दोस्तों? जैसा कि आप सब पढ़े होंगे तो पता ही होगा कि कुल्हे में होती है, कि घुटने में, कि कलाई में, कि टखने में। तो option number D correct answer टखने में होता है प्लांटर फ्लेक्शन। प्लांटर फ्लेक्शन गतिविधि तब होती है जब व्यक्ति अपने टखने यानी एंकल को मोड़कर पंजे के बल खड़े हो जाता है। ठीक है, टखना मोड़ लेंगे आप, पंजे के बल, जो पैर के पंजे हैं, उंगलियां हैं, उन सब के बल आप खड़े होने का प्रयास करते हैं। बहुधा जिम्नास्ट जो है और, और जो नर्तकी होती हैं या डांसर्स होते हैं वो ऐसा करते हुए देखे जाते हैं, तो उसी को हम कहते हैं प्लांटर फ्लेक्शन। तो कहाँ होता है? टखने में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोनेशन एक संधि गतिविधि है। जैसा कि दोस्तों प्रोनेशन सुपाइनेशन के बारे में आप जानते होंगे। सुपा, सुपाइनेशन चेहरा ऊपर होता है, हथेली ऊपर की तरफ होती है। देखिए प्रोनेशन में क्या होता है कि चेहरा नीचे होता है, पेट के बल लेटेंगे, हथेलियां जो होती है पीछे की ओर होंगी। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? प्रोनेशन एक संधि गतिविधि है जिसमें अग्रबाहु का घूर्णन होता है, जिसमें हथेली पीछे की ओर हो जाती है। Option number A correct answer. Next question है दोस्तों, मोटर क्षमता परीक्षा और सक्षमता यानी फिटनेस और एथलेटिक कौशल परीक्षण के परिमाप परिणाम को कैसे प्रदर्शित किया जा सकता है? तो परीक्षण मापन मूल्यांकन से क्वेश्चंस है।
तो मोटर क्षमता परीक्षा और सक्षमता यानी फिटनेस, एथलेटिक कौशल, किसी भी चीज़ का परिणाम को हम प्रदर्शित करते हैं तो वो संख्यात्मक रूप से प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि मोटर क्षमता परीक्षा, सक्षमता यानी फिटनेस, एथलेटिक कौशल परीक्षण के परिणामों को संख्यात्मक आधार पर प्रदर्शित किया जा सकता है, क्योंकि जैसे जैसे ये क्षमताएं व्यक्ति में बढ़ती हैं वैसे वैसे इसके प्रदर्शन खेलकूद में वृद्धि होती रहती है। ऐसे एथलीट द्वारा पहले से कम समय में दौड़ पूरी कर लेना, अधिक ऊंची और अधिक दूरी तक कूद जाना आदि, इन सभी का संख्यात्मक मापन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में वसा तथा टिश्यू के मेल को कहते हैं। तो इसका सही जवाब है option number B, body composition. Body composition क्या होता है? हमारे शरीर में अतिरिक्त वसा टी एंड फैट को बताने का काम करता है। मांसपेशी, वसा, इसके बारे में तो हमारे शरीर में वसा तथा टिश्यू, फैट तथा टिश्यू के मेल को बॉडी कंपोजिशन कहा जाता है। ऊर्जा की अतिरिक्त मात्रा शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित यानी स्टोर होती है। हालांकि शरीर में वसा की अत्यधिक मात्रा मोटापा, ओबेसिटी बढ़ाती है, जो कि नुकसानदायक होती है। व्यक्ति, किसी व्यक्ति की शारीरिक बनावट में सीधे तौर पर सम्मिलित घटक है lean body mass and fat body mass. Lean body mass मतलब दुबला पतला शरीर आकार, फैट बॉडी मास यानी मोटा शरीर आकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक बनावट यानी कंपोजिशन एक महत्वपूर्ण अंश होता है। किसका अंश होता है दोस्तों? मोटर क्षमता का, कि स्वास्थ्य संबंधी सक्षमता का, कि प्रदर्शन संबंधी सक्षमता का, कि खेल सक्षमता का? दोस्तों स्पोर्ट ट्रेनिंग के जितने भी वीडियोज हैं उसमें आप फिजिकल फिटनेस क्या है इस वीडियोज को देखेंगे तो फिजिकल फिटनेस को दो भागों में डिवाइड किया गया है, health related and motor skill related. Health related में आपका बॉडी कंपोजिशन, हृदय क्षमता परीक्षण यानी कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस, फ्लेक्सिबिलिटी, ये सब आते हैं। Muscular strength, muscular endurance, body composition, ये सभी आते हैं। तो यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा है कि शारीरिक बनावट कंपोजिशन एक महत्वपूर्ण अंग होता है, किसका होता है? कि स्वास्थ्य संबंधी सक्षमता का। Option number B correct answer, क्योंकि अच्छी शारीरिक बनावट स्वयं में अच्छे स्वास्थ्य की द्योतक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण शारीरिक दक्षता को मापने की विधि नहीं है? शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल फिटनेस को मापने का विधि नहीं है कौन सा इसमें दोस्तों? जैसे कि कूपर 12 मिनट चाल एंड दौड़ यह है, बॉडी मास मापना यह भी है, सीट एंड रीच टेस्ट ये भी है, ऊंचाई मापना यह नहीं है। ऊंचाई मापना शरीर रचना संबंधी माप आकलन है। Option number D correct answer. Next question है, डॉक्टर केनेथ कूपर किसके व्याख्याता है? तो दोस्तों ये 12 मिनट रन वॉक के बारे में प्रसिद्ध है। इन्होंने 12 मिनट दौड़ अथवा पद यात्रा प्रशिक्षण की खोज की है। Option number C correct answer होगा। दोस्तों 12 मिनट दौड़ अथवा पद यात्रा प्रशिक्षण से संबंधित टेस्ट कूपर टेस्ट के नाम से विख्यात है। डॉक्टर केनेथ कपूर कूपर एक अमेरिकन चिकित्सक थे जिन्हें आर्मी के लोगों की फिटनेस जांच हेतु इस टेस्ट का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। इस टेस्ट में एक व्यक्ति को 12 मिनट तक दौड़ने, जॉगिंग करने, पदयात्रा करने के लिए यानी वॉकिंग करने के लिए कहा जाता है और देखा जाता है कि वह अधिकतम कितनी दूरी तय कर सका। यह सहन शक्ति का मूल्यांकन करता है। 12 मिनट रन वॉक जो केनेथ कूपर ने खोजा है वो किसके मूल्यांकन में काम आता है दोस्तों? सहन शक्ति। इसको विशेष रूप में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 12 मिनट दौड़ या चाल कूपर टेस्ट किस क्षमता का मूल्यांकन करता है? कि अभी तुरंत बताई हूं, तो यह किसका मूल्यांकन करता है? तो सहन शक्ति का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कूपर के 12 मिनट वॉक एंड रन परीक्षण की प्रभाव उत्पादकता व्यक्ति के खाली स्थान है आपको भरना है, मूल्यांकन की योग्यता होती है। तो 12 मिनट रन वॉक किसके मूल्यांकन की योग्यता होती है? सहन शक्ति की। Option number A correct answer. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, एंड और जितने भी क्वेश्चंस हैं नेक्स्ट वीडियो में होगा। एंड दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आता होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज को शेयर किया कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज लाती रहूँ। दोस्तों जितने भी थ्योरेटिकल पा, पार्ट्स अभी बचे हुए हैं, टॉपिक्स बचे हुए हैं, उन सबको मैं पूरा करूंगी एंड एमसीक्यू डेली बेसिस पे आते रहेगा। तो दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।